नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम बात करने वाले हैं how to kill feelings for anyone hundred percent.
तो करना। परेशान हो गए हम लोग ढाई साल से, ये भी परेशान हो गए, हम भी परेशान हो गए, करो फिर।
अरे हाँ भाई करते हैं, कृपया धक्का मुक्की ना करें। तो दोस्तों, पहले यह समझो कि आप हंड्रेड परसेंट किसी को नहीं भुला सकते।
ये भगवान क्या जुल्म है।
जुल्म वुल्म कुछ नहीं है। पहले समझो कि आप ऐसा क्यों नहीं कर सकते, क्योंकि जब आप उस रिलेशनशिप में गुस्से थे तो ना जाने आपने क्या क्या सोच लिया था उस पर्सन को लेकर। आपने फिल्मी सीन चला लिए थे अपने माइंड में कि हम यहाँ घूमेंगे, इस रेस्टोरेंट में खाएंगे, यहाँ जाएंगे, वहां जाएंगे, ये करेंगे, वो करेंगे और ना जाने क्या क्या। और जब आप इतनी डीप फीलिंग्स को लेकर गए उसको अप्रोच करने, तो उसने मना कर दिया और उसके बाद आपकी हालत कुछ ऐसी हो गई।
शिट!
अब शिटविट करने से कुछ नहीं होने वाला। अब तो एल लग गए आपके।
एल?
एल का मतलब लटक जाएगी रे, लुट जाएगी।
तो अब क्या करे, अब तो फंस गए। हमने तो कुछ और ही सोचा था, लेकिन यहां तो कुछ और ही हुआ। ये तो कुछ ऐसा सोचती ही नहीं अपने बारे में, इसके लिए तो मैं इंपॉर्टेंट ही नहीं हूं। तो अब क्या करे? आप सोचने लगते हो उन्हीं सब बातों को जो आपने पहले इमेजिन करी थी। आप जाते हो यूट्यूब पर और सर्च करते हो बॉयज ट्रांसफॉर्मेशन आफ्टर ब्रेकअप। आप सैड सॉन्ग्स सुनते हो और ना जाने क्या क्या अपने दिमाग में भर लेते हो। और जब आप ये सब करते हो तो उस पर्सन के लिए आपके मन में गुस्सा पनपने लगता है। और ऐसे में गलती से आपने उसको खुश देख लिया तो भाई जल जाएगी आपकी कि ये मेरे बगैर भी खुश कैसे है। और फिर ऐसे में आप और भी ज्यादा उस इंसान के बारे में सोचने लगते हो और सोचते हो कि कैसे मैं उसे हंड्रेड परसेंट भुला दूं।
बात तो सही है। <laughs>
तो भाई इसका सोल्यूशन ये है कि पहले तो ये एक्सेप्ट करो कि दिमाग से तो वो सब मेमोरीज निकाली नहीं जा सकती। एक्सेप्ट करो कि आपकी लाइफ की बुक में उसने एक चैप्टर सिक्योर कर लिया। अब वो एक इंपॉर्टेंट चैप्टर बनेगा या सिर्फ मामूली सा एक चैप्टर बनेगा, ये टोटली आप पर डिपेंड करता है। तुम्हें ना तो उस पर्सन को भुलाने की जरूरत है और ना ही उसको पाने की, तुम्हें बस एक्सेप्ट करने की जरूरत है। जब भी उस पर्सन की याद आए तो कर लो याद, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन थोड़ा कॉन्शियस होके। ऐसा करने से आप पहली बार में उस इंसान को भूल नहीं जाओगे, लेकिन ये स्टार्ट करेगा एक प्रोसेस मूव ऑन करने का, क्योंकि तुमने उस चीज को एक्सेप्ट किया। Second, work on yourself. दोस्तों, ऐसी सिचुएशन में लोग अपने आप पर काम करना बंद कर देते हैं। वो सोचते रहते हैं उस इंसान के बारे में जिसने उन्हें चीट किया, और ऐसा करते करते वो अपने आप पर ध्यान देना ही भूल जाते हैं। वो फंसे रहते हैं अपनी पुरानी मेमोरीज में। इसलिए छोड़ो अपने पास्ट को, कब तक एक ही चीज का रोना रोते रहोगे, और खड़े हो जाओ खुद के लिए और अपने लिए फाइट करो। जो चाहिए उसके लिए फाइट करो, खुद को बेहतर बनाने के लिए काम करो और मूविंग ऑन पर फोकस करो। जब आप ऐसा करोगे तो आप नोटिस करोगे कि आप उस इंसान को भूल चुके हो। भाई यही तरीका है किसी भी इंसान को भुलाने का। So keep moving, keep improving. तो दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए जय श्री कृष्णा। और हाँ, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। धन्यवाद।